शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि अजिए सब्सक्राइब के लिए सुषी है करेंडर में अच्ली अच्पतम अच्पतम तो करेंडर अन्हान करेंग में अच्पतम डीसा प्रूट यूपने? चाल झाल झाल कौन है आप यह रास्ता कहां जाता है स्टेशन मगर मगर आप हैं कौन मैं यह समझो कि मैं घायल रू हूं अपनी खबर से निकल कर भागी हूं कि आपने कु सुना कि क्या अजाब के फरिष्टे अगर मैंने भी उनके किसी सवाल का जवाब नहीं दिया और दूंगी भी नहीं कि वह आगए शैद कौन आगए कि यह तो आवा है सिर्फ आवा सुनों देखो वह आ रहे हैं भागो अरे सुनों अरे कहां चली जा रही हो सामने खड़ है देखो अगर तुम्हें मेरे साथ चलना हो तो चलो मैं जल्दी में हूं बन्ना मेरी अलिपूर की गाड़ी छूट जागी हां अब क्या हूं सुना करती हो कि तो किसी गाड़ी की आने की आवाज है बस देख लिया अरे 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 हो इसकी नहीं है क्या है झाल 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 आज याल लंबी सभारे लंबी सभारे इदर आए साथ आप मुझे हयात मंजर ले जा सकते हैं माफ कीजिए हज़ूर मैं बड़ी देर से लंबी सवारी की इंतजार में हूँ आप एक काम कीजिएगा वो जो सामने मोड है न वहां तक चले जाएगा वहां से दाएं जाएगा आगे जाकर किसी से भी पूछे कोई भी आपको हया लंबी सवारे लंबी सवारी के लिए इधर आइए हएए है आधा इधाए है कि अ ये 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 अलाहु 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 लाहु अलाहु अधसी का नियुक्सरेकर रहा सकते fight नोशेडल हाँ अधस्य får्त करें युक्त म्यां अधुर्टमी का हुआічकर« मैं रहा से अन्ली और दाईगा बहुआ। हम अल्ला से तो डरिये देखिए एक हम है कि हकीम और डॉक्टर माजून और विटमिन खिला के जिलाय रखे हुए हमको लश्टम पश्टम जी रहे हैं और एक आप है कि आप से इतना भी नहीं होता कि जरा आहिस्ता आईए और गिरने से परहस कीजिए बाबा सरकार लजानी का बताओ बेटा कोई जल्दलत था जो आपके पीछे दोड़ रहा था जो आप सर पर पह रखके चले आए डर नाना सरकार हम तो आपको यह बताने आया थे कि आपने शायरी छोड़ दी अल्ला मुबारक करें अजी तौबा कीजिए वो हजरत आये हैं कौन आया है बेटे ए तो उनको ले आउ अंदर बेटे ले आउनको आई आये आये तश्रीफ लाइए इम्रान सहाफ ना सरकार आफ अली इम्रान सहाफ फोटोग्राफर आदा बड़े एमिया इनसे मिलिये यह सुकन उर्फ सकीना बेगम तश्रीफ रखिया तश्रीफ मुझे इनका बाप होने का अच्छा और इनके बाप होने की सजा मैं इनका नाना होने की सूरत में भुगत रहा हूं नाना सरकार इनका क्या पूरा नाम लीजिए ना सहाफ जाबे नबाब अब्दुलवहीट खा नैरंग नैरंग मेरा तकलिस है जिस तरह लोगों पर नजला गिला करता है ना उसी तर हूरा के वह थरह तो इनके लिए भी लाता हो एक ताजा शेर ताजा नाष्ट अमिया अभी लाता हुए अब लाता हूं कि यदष करताना pregunta ृट Venice इनका दीवान शाया हो और तस्वीरे छपें तो लोग इतने जूते मारें इतने जूते मारें कि इनके सर से शायरी का भूत हमेशा के लिए उतर जाए और मेरा बुढ़ापा बड़े आराम में गुजरेगा मिया मैं पैसे कम नहीं करूँगा आप कर लो मिया शायरी अल्ला हूँ क्या बाद है आप कौने जी मेरा नाम गवरी है नौकरानी आप कहा से आई हैं यहां से क्या बात है वह मैंने अभी भी एक लड़की को यहां से गुजरता हूँ देखा कोई नौकरानी होगी अजीब चाल अजीब शकल थुन कहरी है ना थुन में अक्सर शकले धोका देती हैं आप इस वक्तियां क्या कर रही हैं पत्तियां बुझाने निकली थी हुआ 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 जाने मुं जाने वफा आके पर दात उठा जिन्दगी कुछ भी नहीं है तेरे जलों के सिवा जाने मुं जाने वफा आके पर गात उठा जिन्दगी कुछ भी नहीं है तेरे जलों के सिवा हर पदं चाया घुमा हर करफ राज यहाँ क्या करूं कौन सुने मेरी आवाज यहाँ तो भी घुमनाम है तुभी गुम नाम है इस नाम से दोग तुझे पसदा जाने मन जाने वफा आके पर दात उठा जाने मन जाने वफा मीठे मीठे है कसक जिसम से रूह तलक महरवानी हो तेरी देख लो एक जलक दिल से आवाज जा जाने मन जाने वफा आके पर दात उठा जाने मन जाने वफा राहत कती हो तेरी आँखे प्यासी है मेरी अब तो आजाए नजर वो नजर प्यार भरी मेरा इवान है मेरा इवान है एक दिल तुझे प्ले देगा खुदा जाने मन जाने वफा आके पर दात उठा जिंदगी कुछ भी नहीं है तेरे जल्मों के सिवा जाने मन जाने वफा जाने मन जाने वफा जाने मन जाने वफाए। झाल वान वण हो लाओं वा लाओं भाओं लाओं लाओं कौन है आप तुम एक बात बताओ तुम मेरे पीछे क्यों पड़ी हो मैं तुम्हारे पीछे पड़ी हूँ और नहीं तो क्या कल रास्ते में अचानक मेरे सामने आ गई और यहां पहुंचा तो पहड़ी बे फिर तुम मैंने कलंदरों की महत्रिल तक तुम्हारा पीचा किया मास भी गाया वोगी कल रात हैाट मंजिल में अपने कमरें के भाहर तुमें देखा और इस वक्त यहां तुम मेरा पीछा नहीं कर रही तो और क्या कर रही और यह चक्कर क्या है तुम अपनी कब्र में वापस क्यों लोट जाती है मेरी मर्जी तुम कौन होते हो मुझे हुकम देने वाले मैं हुकम नहीं दे रहा गुजारिश कर रहा हूं आपसे साथ बहुत दिनों बाद एक अच्छी नौकरी मिली है जो तुम पीछे पड़ी रही तो गड़ बड़ हो जाएगे देखो अजाब के फरिष्टे तो अजाब के फरिष्टे ही होते हैं तुम कहीं भी भागो वो तो दोड़ा के तुम्हें पकड़ी लेंगे इसलिए बहलाई इसी में है कि तुम अपनी कब्रम वापस लोट जाओ तो मेरे पीछे तो पड़ी रहोंगी तो मुझे बहुत अच्छ रखते हो न मुझे दिखो अगर तुम्में याद हो तो तुम्हारा नाम क्या था मेरा नाम हया था आज भी मेरा नाम हया है और कल का पता नहीं अरे तो कम से कम अपने नाम की लाज तो रखो भाई यह गैर मर्द का पीछा करते हुए तुम्हें शरम नहीं आती अगर शरम आती तो तुम्हारा पीछा क्यों करती आउना मेरे साथ तुम्हारे साथ कहां मेरी खबर में सुनो मिस्टर इश्बाजी का एंगल तो तुमने निया निकाला है मगर मुझे इस कसम की बेहुदा बाते करने वाले बिल्कुल अच्छे नहीं लगते अगर जूदे खाना नहीं चाहते हो तो फॉरा निकल जो यहां से यह तो वाकई बागल है कमाल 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 यह कौन बद्तमीजा आया है ओओ है किसकी बात करें लागल है यह बदनसीब हैं यह अबदुलवईत की ना मुनासिप शायरी के लिए कुछ मुनासिव के लिए आना सब्सकुल के लिए थैस सरकार लड़कियों से मिलने के की तौड़त है होते हैं मंगर यह सुर१त पर सवार कि मैंने आपको यहाँ लग्या थी यहाँ है आप गया से आप तो अभी अभी सेहन बाग से भी ग्यायब हो गई थी खातून तक मेरे सामने आ गई और कहने लगी कि मैं अपनी कब्र से भाग कर आ रही हूं सुन रहे देदा सरकार आप इन्हें फार निकाल पेटे रुको बोलने दो इन्हें आ इम्रान बोलो बात करते करते यह यकायक वहां से गायब हो गई फिर रात का सफर करने के बाद जब मैं यहा बताओ जब तुम उससे पहली बार मिले थे तो कैसे मिले थे मेरा मतलब माहूल कैसा था जी दुन चाही हुई थी साफ साफ कुछ नजर नहीं आ रहा था यह बुरके में थी इनका चहरा कुछ लमों के लिए दिखाए पड़ा फिर एक दम से गायब हो गया बात साफ हो गई देखो मिया एक तो वैसे भी धुन गहरी थी साफ दिखाए भी नहीं दे रहा था तुम्हें तुम जुरूर किसी घलत फहमी का शिकार होगा मिया होगी कोई लड़की और वैसे भी लोगों की शकले आपस में मिला करती नहीं नवाब साब मैंने बाते भी की क्या था मिया द अब यह क्या बेहूत की नहीं मेरे सरकार शायरी है तस्वीर है उसने भीके हुए जुल्फों से चुछटका पानी छूम के आई घटा तूटके बरसा पानी एक तस्वीर मेरी भी उतार लो ना मगर वहीर मिया के दिवान के लिए नहीं अपने लिए देखो गोरी देखों कैसे मुझ फेरे तो खड़े हो नरूठों मोसे प्याजी ऐसे चुराए नैना बनाए बतियां बंद करो यह बेहुदा शेरो शारी अरे सरकार अमीर खुसरों को तो बेहुदा ना कहें सूरत शक जाए ना सह सकूंगी सरा सब बढ़के लगा लो छतियां जाते जाते इस फीके हुए अंगारे को छू कर तो देखो मुझे अपनी बाहों में जकर लो सर्दी लग रही है अच्छा यह बात है मेरे पास अपनी बाहों से भी जादा करम कंबल है और वो है नवाब साब की डांट पर में सोच भी निसापता था कि है अगरत मनजल में इतनी बेजाल नोकरा निया होगी मुझे तो हैरत होती कि है कि है वाली कि संज़ार लगी तुम जैसे बेशरम लड़कियों को बरदा से करती है तो तुम जैसों को बरदास्ट yap कर सकता मैं तो सीधा नवाब साब के पार जाने वाला हूँ और उनसे नौकरी छोड़ने की इजाज़त मांगने वाला हूँ अरे वो घर तो और मैं तो शहरी में नहीं रहूंगा जहां तुम जैसी लड़किया रहती हो समझी याली अरे इम्रान साहब ज़रा सुनिये तो मैं अरे मैं क्या माफि यह तुम रहोगी में रहूंगा इम्रान सहाब क्या मेरी सिभारिश पर गौरी को माफ कर सकते हैं जीने इस किसम की बेहुदिया आज्मी नहीं हूँ नहीं और न्हीं करति यह लड़की नहीं है तो फर मैं यह कहूँगा आप गोरी को जानती नहीं और आगर को कि कहने पर कर रहे हैं इसका है क्युंकि मैं यह समझ रहती में आप बहुत बत्तमीज हैं और मुझसे फ्रोट करने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए मैं आपका इम्तिहान लेना चाह रही थी यानि के हम इम्तिहान में पास हुआ है तो चलिए एक शर्थ पर हम गौरी को माफ कर सकते हैं शर्थ शर्थ यह है कि तुम मुझे इजाज़त दो अपनी के दिवान के नहीं अपने इस कैमरे को जिन्दा रखने के लिए विचारा अदमर्ण हो रहा है कि अ हां कि इसमाइल कर दोड़ाव जाता यह रोजे का तोड़का वक्त है कि इद मुबारक हो मैंने तो इद का चांद निकरने से पहले देख लिया था कि इद मुबारक हो जाजान जीती रहो बेटी यह रही तुम्हारी इदी दस और महंगाई बता हाँ यह लो शुक्रिया अरे बहुत चबं कवाल कहीं दिखाई नहीं दे रहे क्या बताओ मियाब अपकी बरस धोका देगाए कम बहुत आमा तो इद क्या होगी खाक कवाली के बागार तो हयात मंजल की इद ऐसी होगी जैसे इफतार के बागार रोजा कवाली तो होनी चाहिए दूक्रेसिए आप इम्रान साब से क्या नहीं कहते है दाधा सरकार इम्रान साब जी हां वो भी बहुत अच्छे खवाल हैं लेकिन शायद सब के सामने गाएंगे नहीं उनकी अच्छों को भी गाना पड़ेगा आम आप हम्जा मियां वो इम्रान मियां से कवावां बला रह तुम तो बड़े चुपे रुस्तम निकले नहीं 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 अब आज रात को महफिल जमेगी और तुमको गाना पड़ेगा हम नहीं सुनेगा इस सिन्वायत को हमेशा याद रखूंगा बोलूंगा नहीं मुझे दीवा नहीं दीवा बोलूंगा नहीं मुझे दीवाना हूं दीवाना दिवाना, खोलुंगा नहीं मुसे। एनातोरी नश्चाती दियांकी। पूछेगा कोई मुझे से मैं नाम नहीं लूँगा पूछेगा कोई मुझे से मैं नाम नहीं लूँगा ये दिल भी दिया तुम को मैं जान भी दे दूँगा ये दिल भी दिया तुम को मैं जान भी दे दूँगा क्या चीज मुहबद है मुझको नहीं समझाना बोलूगा नहीं मूसे दिवाना हूँ दिवाना भूडूँगा नहीं मूसे दिल मेरा सु लगता है अब चांदनी रातों से हर दिल मेरा सु लगता है अब चांदनी रातों से तकदीर मेरी लिख दो मेहनदी लगे हाथों से दिखलाओ खुदाई तुम मैंने तो खुदा माना बोलूगा नहीं मूसे दिवाना हूँ दिवाना बोटूंगा नहीं मूसे बैठा हूँ तेरे दर पे दामन नहीं फैलाया मांगूंगा नहीं तुझ से जुल्फों का हसी साया मांगूंगा नहीं तुझ से जुल्फों का हसी साया अर्मान है आशिक के और शान फतीराना खोलूंगा नहीं मूसे दीवाना हूँ दीवाना तरवाजा खुला होगा चाहो तो चले आना बोलूंगा नहीं मूसे रात तो तुम्हारी आखों ने बेबा की की हदी कर दी अगर दासर कार यह पूछ बैठते केमरान मिया यह क्या हो रहा है तो तो क्या कहा देते आश्यकार मुहबबत हो रही है और क्या होशों में रहो मुहबबत करने वाले होश में कहा रहते हैं मुहबबत होश ले जाती है पहले मुहबबत है नाम दीवानगी का इस गोलाब इस गोरे हाथ में क्या खिल रहा है अकर इजाज़त हो तो इसे माच्यून लू हमायम्रान मिया आप भी कमाल है ठक गया हूँ धुंते धुंते खेरियत तो है अमच्छा के खेरित है वो बारोर है पेट में वो मरोड है पेट में कि क्या अर्स कि अमा डॉक्टर से मिलिए ये तो जुलाबों के आसार है जुलाबों के आप भी अजीज तड़के से शेर लिए घुम रहा हूं और आप ला पता है सुनाता कि ते अर्स करता हूं वही दम का भरोसा नहीं ठैर जाओ चिराग ले साथ कि अनीज दमका भरोसा नहीं मगर आपने वही दमका भरोसा नहीं कहकर वावाव कई चणूा वावाव लेकिन वो हाथ हाजीर है जिसमें वो कलम था शौक फरमाईए अजी तकल्लफ कैसा शौक फरमाईए न और वाइद मिया जी अब आप सीधे वो फवारे वाले हौस में चले जाए और वहां बैटकी यह घजल कलिए रोजोज नहीं हुआ करती साहब अमा वहां कहीं जराब बिल वहीद भाई किया आपका मजा क्या सरा अमा था मुझा मजा खराब कर दिया कंबक्त अब अपने लब चखाओ ताकि थोड़ा मू मीठा हो कि कि अध्या इमरान मिया अगे अप्ट इस यह द्रण आखेब है अध्याइज है सव्थ दीलिए अध्या अभुशे थरती अध्याप कि अध्याव कि कान हो तूम कि तो यहां आने के लिए तुम अपनी कब्र से भागी थी तेखो आज इतनी धुन भी नहीं कि तुम उसमें गायब हो जाओ इसलिए बदाओ कि तुम कौन हो कहां रहती हो और इस कब्रस्तान में क्या कर रही हो कि तुम्हारे चेहरे पर नकाब है और इस नकाब के पीछे जरूर कुई राज है आज में राज जान करें रहूंगा देखें देखुंगा नहीं सुनूंगा कि बलाए अबरान साहाथ लाहोल विला कुवत इल्ला विल्ला आप अकेले तन्हा इस कब्रस्तान में किसकी तस्वीर खीज रहे हैं आपी ने तो कहा तकि यहां कि एक अर्ज करता हूं अर्ज करता हूं कहां चले गई है अर्ज करता हूं क्या अर्ज करते हो तुम यार जिसने अर्ज करना था वो तो चले गई आप क्या बगते हैं इडिएट भाया एक बात बताओं वो मुझे कल फिर मिली थी कौन अरे वही नकाब वाली और वही तुम्हारी अम्मी के कबर के पास इम्रान सताने की भी हद होती है सुनो उस दिन तीले पर तुमने मुझे देखा था ठीक है खलंद्रों की महफिल में भी मैं ही थी और जब मैं खलंद अब इम्रान मैं तुम्हें कोई मिखाब पोश्भूत मी नजर आती हूँ नहीं नहीं लेकिन उस दिन रास्ते में जो मुझे मिली थी वह कौन थे वह कौन थी राज कुसला की एक फिल्म थी उफ्फ मजाग मत करो है या क्योंकि मैंने तुम्हारी अमी के कबर पर उस लड़की को जेखत तुम अमी की खबर के बास बैठके उसका अंतिजार करो इतना घुसा भी क्या बैठो से बैठो फिर एक वादा करो तुम मुझ से उसी कभी बात नहीं करोगे अच्छी तौबा कीजिए तौबा कीजिए आ मेरे पास बात करने के लिए आपकी अहसीन आखें यह नाजुक गुलाब की पंखड़ियों जैसे लव हैं सुबा की लाली जैसे रुकसार है किसी दिन यह आदमी मेरे हाथों मारा जाएगा इम्रान जाब मैंने अभी-अभी किसी के हसने की आवाज सुनी मैं यह असरा था अब क्या वाकई अक्यले बैठे बैठे हसरे थे जिया मेरे खांदान की रिवायत है सुभान अल्लाई अब मरोम जो अकेले हुआ करते थे तो वो सर के बल खड़े होकर हसा करते थे सुभान अल्ला सुभान अल्ला दादा मर्हूम का तो शौक ही नहीं रहा था उनका जब हसने को जी करता था तो वो किसी का कटल करके हासा कर देते सुहाल अल्ला और कभी कभी मुझ में दादा मर्हून की रूप समा जाती है जैसे कि इस वक्त और मेरा हसने को बहुत जी कर रहा है मैं आभी किसी को भेचता हूँ कदा करेंगा कर दक्रपडने कर दो कर दो कर दो एकारए बनल्ट बनल्कार क्पार दोग एजया ज मेझा कार विर भूब उड़े कि एा बनल्कार बनल्कार पुर पर भूद एए! झालगा उड़े कि एा लिर खीर से एोगे कारू ए एए! कर दो कर दो कर दो ये जान लेने वाले क्या प्यारे बोले बाले नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के ओ मेरे होश का समसे उड़के उड़के नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के तुम पर ये दिल जो आया हमने नहीं सिखाया तुम पर ये दिल जो आया हमने नहीं सिखाया इतना मगर पता है आँ चल जड़के हमने नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के ओ मेरे होश का समसे उड़के उड़के नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के ओ मेरे नेनों से नेना लड़के तिरे नेनों से नेना लड़के खाबों में रोज आना रखना ये आना जाना हाई खाबों में रोज आना पर रखना ये आना जाना हमको तो मिल गया है मिलने का ये बहान के नैना लडगे तेरे नैनो से नैना लडगे मेरे होश वसम से उड़के नैना लड़के तिरे नेनों से नेना लडगए तिरे नेनों से नेना लडगए अच्छा है या बुरा है चाहत में एक नशा है अरे अच्छा है या बुरा है चाहत में एक नशा है अब क्या नजर चुराना साबित ये हो चुका है कि नैना लड़ गए तिरे नैनों से नैना लड़ गए ये जान लेने वाले ये जान देने वाले क्या प्याने बूले भले नैना लड़ गए तिरे नैनों से नैना लड़ गए पतंगें भी लड़ गई नैना भी लड़ गए पर असली पेज अब पड़ा है कैसे इसका दिल तो हमेशा शादी के खुआप देखता है पर आम तोर से शादी तक पहुंचने ते पहले यह आंके खुल जाती है क्या मतलब यह कि एक मामूली फोटोग्रफर की आंखें हायात मंजिल की हाया से शादी करने का खुआप कैसे देखें आंके छोटी खाप बड़ा अच्छा तो डरपोक मिया मैं कहलूंगी उनसे दाइसरकार मेरी बात को कभी नहीं कह सकते और अगर उन्हें ना कह दी तो तो देखा जाएगा और अगर नहीं देखा गया तो तो मैं कहीं और चादी करनूंगी और अगर फलकनुमा पैलस की बीबी सरकार तर्शेफ लाई है फलकनुमा पैलस के शी नवाब साथ बीशाथ आपंप इसकी कोई बेटी भी म्हीं है जो अब्रदुल वहीद मिया के लिए रिष्टा मागने आई हूं तो एक तो इत्राथी बहुत है मुझे तैं एक आख नहीं भाती सुohan Одекement सुohan अ मंुञालो ने , हायात-मंजिल वालों को फलकनुमा पैलेस वालों की बुराई करना जय्ब नहीं देता हम उनके आहसान मंध हैं अगर वो फलकनुमा पैलेस की किसी बांधी या कनीज के लिए भी तुम्हारे बेटे का हाथ मांगे तो हम इंकार नहीं कर पाएंगे आदाव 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 आधाव आये तश्रीफ लाएंए आये तश्रीफ रखोची है यह आप क्या फर्मा रहे हैं हमारी कहा मजाल आपके सामने फर्माएं हम तो खादिम हैं खिदमतगार हैं आर्ज कर सकते हैं वैसे आपके आने से हमारी इज़त तो बढ़ी लेकिन आपने खुद चलके आने की जहमत क्योंकि खादिम को बुला लिया होता हम हाजर हो जाते आपको बुलवा के आपसे कुछ मांगना कुछ अच्छा ने लगा बीबी हमारे पास ऐसी चीजी क्या है जो आपको मांगनी पड़े वैसे अगर वैसी चीज है भी तो आपके मांगे बगएर आपकी हुई फरमाईए जी मैं सज्जाद मिया के लिए हया का हाथ मांगने आई हूँ यह तो हया की खुशकस्मती है वैसे सज्जाद मिया कहा रह गए वो गर गवरी बाहर बिठा दिया क्या हूंने जावा अंदर बुला लाओ जी वो अबदुलवहीद साफ के साथ है जल्दी बुलाला अबदुलवहीद की शायरी से बचा लो जाओ जल्दी जाओ वो हमारे अबदुलवहीद है और फॉल बगते रहते हैं तो माशायला बहुत बड़ी हो गई होगी मैंने तो बरसु पहले देखा था उसे माशायला अठारा साल की हो जाएगी इस चान में बस तो अब इस चान की चाननी बेरी हुई मैंने जल्दी में लिखा था कुतुम मिना से आओ सजाद मिया से परदा कैसे करना देखो यह अब तो अपने हुए न अब तुम तो इनकी पुपी सास हो अब हम इचासे दीचे इसे भी क्या जल्दी है नहीं यह गलत बाद साम आज की रात तो आपको गरीब खाने पर गु आपकी तो क्या होता क्या होता दुए के तरे जमाने से उठ गया होता बहुत अच्छा होता कसब हो गया सरकार ने नवाब सजजाद साफ के साथ आपका अरिश्टा मनजूर कर लिए नहीं कि आपकार ऐसे नहीं कर सकते हैं उन्हें सब्सक्राइब करना तो नहीं चाहिए कि सुभान अल्ला एक शेर और याद आया कि पूछा कुतुम मिनार से पूछा पूछा कुतुम मिनार से दिल्ली का पता क्या है बोला पठान कोट से जैपुर की तरफ मुड़ जा क्या रास्ता बताया शुक्रिया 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 जनगाव इम्राइन खान तरफिय कं स्थियों अपकी तरीफ अप पर्óstत-री तरीव धिвой ये ऐ है कि दीवान के लिए और मेरे शेरों को अपने तसवीर के शीशे में व्ता है अजी साहब मैं लाग कोशिश करूँ मेरी कोई भी तस्वीर आपके शेरों की अजमत का दामन तक नहीं चूँ सकते आप बिल्कुल सही कह रहे हैं इस पर एक शेर अर्फ करूँ आपने इनकी तारीफ नहीं की अजी आप नबाव सजड़ अली खा साब लेकिन जल्डी इनकी तारीफ बदलने वाली है क्योंकि ये मेरे होनेवाले दुला भाई है आजी हया से इनकी शादी तैब हुई है नवाब सज्जाद अलिखा साब की होने वाली बेगम की खिद्मत में ये खादम दिली मुबार्खबाद पेश करता है ना ना इन आखों में काजली अच्छा लगता है ये दर्द ना भरो तो मैं तो खुश होना चाहिए कि तुमने एक मामूली आदमी से शादी करने से बज़ गई है कहां मैं कहां नवाब साथ शुक्रियादा करो अपने खांदान की रिवायतों का एहसान मनो औरत की इस बेबसी का कि वो अपनी मर्जी से किसी के साथ इश तो जरू कर सकती है लेकिन उसके ताश शादी नहीं कर सकती है किसी उस्ताद में बहुत खुब काया है किसी अमीर की लड़की किसी गरीब के साथ निकाप एब समझती है बाग सकती है जाहिर है कि मेरी महब्बत तुम्हें आश और आराम की वो जिन्दगी नहीं दे सकेगी जो सचाद सहाब के पैलेस में मिलेगी तब तुमने महब्बत को समझा ही नहीं इम्रान आज की महब्बत सौ साल पहले वाली बेबस और बेजुबान महब्बत नहीं है दाया सरकार दाया सरकार खैरियत जी मुझे आपसे कुछ अर्थ करना था कहो बैठे लेकिन ऐसी गहरे रंग की संजीदगी क्यों वड़ाई है क्योंकि बात ही कुछ संजीदा है दाया सरकार ऐसी बात है तो क्या सुबह का इंतजार नहीं कर सकती हो नाश्ते के बाद हॉस के किनारे में शाय तब तक मैं हिम्मत आड़ जाओ ये भी ठीक है पहले बैठ तो जाओ आपका हो क्या बात है दाया सरकार मैं जानते हूं कि जो कुछ भी मैं आपसे कहने जा रहे हूं वो है अद्पनसिल की रिवातों के खिलाफ है लेकिन लेकिन क्या वेटे आपने जो मेरे लिए रिष्टा खुबूल किया है वह मुझे खुबूल नहीं है घराना बुरा है जी नहीं लड़के की शकल सूरत बुरी है तो फिर क्या बात है बिटे दासरकार मैं आपके हुकम पर अपनी जान भी दे सकते हूं लेकिन मैं क्या बेटी इम्रान से शादी करा जाती हूं यह तो तुमने मुझे बड़ी उल्चन में डाल दिया अगर मैं तुम्हारी खुशी की खातिर यह भूल बेजाओं के इम्रान हमारे खांदान का दामाद बनने के लायक नहीं है मगर उस कॉल को कैसे भूलूगा जो मैंने बीबी को दिया है अब इस रिष्टे के टूटने का एक ही रास्ता है नोर चश्मी मुझे खुदकुशी करनी फड़की है एक रास्ता और भी एक अधर सरकार कौन सा रास्ता सच्चा साथ भी तो इंकार कर सकते हैं हाया को तो आपने कई बार देखा होगा इमरान साथ जी आप कई बार देखा है मुझे तो अभी तक जियारत ही नसीद नहीं हुई जाने कब निकलेगा उस उच से मुलाखात का चांद मुझे पता नहीं था कि आप शायर भी है अमा शायरी क्या बस कभी कब आप तुक बंदी कर लेता हूँ अच्छा हाया बहुत अच्छी शायरा है तब तो खूब गुजरे कि जो मिल बैठेंगे दीवाने दो आगें वहाँ तुम तुम हया हो जी हाँ मैं ही वहया हूँ जिससे आपकी शादी तैय हुई है जियारत को निकाहें मुंतजर थी तो चलिए खत्म कीजें इंतिजार रब इसे कहते हैं बेसाकता शायरी भई अब तो प्यास और बढ़ गई कुछ और सुनाईए ना क्यों नहीं आपको सुनाने के लिए ही तो आई हूँ तश्रिफ रखिए न किसी कदर मुझे चाहिए न किसी कदर मुझे चाहिए न किसी कदर की तलोश है मेरे दिल पुदर जो समझ सके मेरे दिल पुदर जो समझ सके मुझे उस नजर की तलोश में मुझे उस नजर की तलोश में न किसी कदर मुझे चाहिए मुझे मंजिलों की नहीं लगन मेरे दिल में है यह एक चुबन मुझे मंजिलों की नहीं लगन मेरे दिल में है यह एक चुबन मेरे साथ खाए जो ठोकरे मेरे साथ खाए जो ठोकरे उसी हम सफर की तलोश है न किसी कदर मुझे चाहिए जहां बंदगी के उजाले जहां रोके जागने वाले जहां बंदगी के उजाले जहां लोके जागने वाले वही राही मिलते हैं प्यार के वही राही मिलते हैं प्यार के उसी रह बुजर की तलोश में न किसी कदर मुझे चाहिए मेरी धरकनों में जो राग है ये बसनत है ये बिहाग है मेरी धरकनों में जो राग है ये बसनत है ये बिहाग है ये जो खलकी खलकी सी आग है ये जो हलकी खलकी सी आग है मेरी उम्र फलकी तलोश में न किसी कदर मुझे चाहिए वाह बहुत खूब क्या बात है आप इस गाने का मतलब समझें क्या गाने का भी कोई मतलब होता है मेरा सवाल फिर भी वही है सज्जाद तो फिर मैं कूड मगज हूँ सवाल समझा नहीं सवाल ये है कि एक लड़की के घरवालों ने एक आदमी से उसकी शादी करने का वादा कर लिया लेकिन उस लड़की की किताबे दिल पर पहले से ही किसी और का नाम लिखा हुआ है अब एक तरफ उसके घरवालों का वादा है और दूसी तरफ उसकी अपनी महबत अगर वो लड़की अपनी महबत का रास बता दे तो क्या वह आदमी उस लड़की से भिर भी शादी करेगा अगर उस आदमें परकने की ताकत है तो ना सिर्फ यह कि वो उस लड़की से शादी करेगा बल्कि ये कि वो अस अजीम पागदामन सच्चाए की देवी की पूजा करने लगेगा जिसके पास साफगोई की ये नेमत हो आया उसके साथ शादी से इंकार करने वारा कोई बदनसीबी होगा पर वो लड़की है कौन? और वो दो आदमी कौन है? वो लड़की मैं हूँ जिससे वादा किया क्या वो आदमी आप है और जिससे प्यार किया उसका नाम बताने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि वो प्यार उस आदमी की अमानत है अब बताईए तुम्हारे मुझ से ये सारी बाते सुनने के बाद तुमसे शादी करना मेरे लिए बड़े फक्र की बात होगी इससे ज्यादा मैं कुछ कह नहीं सकता क्या मैं गलत क्या रहूं इमरान? जी कमाल है भाई मेरी इस खुशनसीबी पे मुबारक बात तो दो बहुत बहुत मुबारक हो सचाच सार क्या मैं अंदर आसकता हूं नवाब साब? आईए इमरान में आईए माफ कीजी का नवाब साब मैं जानता हूं कि आपके आराम करने का वक्त है लेकिन सवेरे चुकि मैं तड़की ही निकल जाओंगा इसलिए खुदाफिज और तमाम महरबानियों का शुक्रिया दा करने हाजर हूं यह अब क्या फर्मा रहे हैं मिया शुक्र गुजार तो जो है वो हमें होना चाहिए था अगर आप चाहते तो हमारे रास्ते में कई दुश्वारियां खड़ी कर सकते थे हाया को बदनाम करने का सबब तो बन सकते थे आप लेकिन आपकी शराफत ने आपको ऐसे खलती करने नहीं दी मुझसे एक गलती जरू ही है नवाब साब मुझे अपनी हैसे तो देख लेनी चाहिए थी अपने मिट्टी के प्याले में चांद उतारने का ख़ाब तो नहीं देखना चाहिए था ना हजासत दीजे खुदा हाफिज बेटे खुदा हाफिज बेटे खुदा हाफिज अल्ला तुमको खुश रखे बेटे अल्ला खुश रखे तुम और यहां इतने सविरे मैं जानती थी तुम किसी से मिल बगार ही चले जाओगे अमेजान को मेरा अदाब कहना कह दूंगा लेकिन फिर तुम्हें उनका एक हुकम मनना पड़ेगा कैसा हुकम वो सलाम लेकर हमेशा खुश रहो कहती है तुम्हारे सलाम के जवाब में भी यही कहेंगे इसलिए वादा करो कि तुम हमेशा खुश रहोगे वादा करें ने खुश रहने का तादा सरकान ने खुश ना रहने का हुकम दिया है और अमीचान खुश रहने का हुकम देंगी दोनों में से किसी एक के हुकम को तो टालना होगा ना इम्राद तो किसका हुकब टालो चलो अम्मी का यह हुकम हम दोनों ही टाल जाएं जुदा होना हमारे बस में था कि सोच जुदा हो रहे हैं कि खुश होना ना मेरे बस में ना तुम्हारे अख्तियार में अब के हम बिछड़े तो शायद कभी खाबों में मिले नींद आएगी तब ना कि तुम इस फूल को अपने साथ ले जाओ कि मैं इस तैकेला यहां हयात मंजिल में छोड़ने ही सकती और वहां नवाब महल में अपने साथ ले नहीं जा सकती यह क्या कर रहे हो आओ हम दोनों इस फूल को यहां दफन करते हैं कि फिर तुम्हायात मंजिल चली जाना है कि और मैं अपना ख्याल रखना है कि मुझे बहुत याद्दा करना है और दुनिया में दिल लखा लेना कि अधा है अधार कि अधार कि अधार कि तुन्हें महब्बतों की खिस्वत में सिर्फ जिदा ही लिखी है महब्बत की ट्रैजडी यही है कि महब्बत करने वालों के सिवा महब्बत की कीमत किसी को मालूम ही नहीं कि इसलिए अक्सर मुहब्बत का दाम जुदाई से चुकाना पड़ता है जाओ तुम्हें इमाम-जामिन की हिफाज़त में दिया रुको इमाम-जामिन की जरुत मुझसे जारा तुम्हे है मैं तो घर वापस जा रहा हूं सफर पर तो तुम निकलने वाली हो खुदाफिस आया अब तुम्हें से लौट जाओ पहले तुम जाओ जब तुम कोहर में गायब हो जाओगे तब मैं चले जाओगे अब जिद मत करो प्लीज देखो चुदा होना क्यों कि मुश्किल काम होता है रोकर इसे और मुश्किल मत बनाओ कि क्या बच्पना है हया यह मुहपत कमबक्त रुलाती जरूर है मुझे तुम से कुछ कहना है नहीं मुझे कुछ सुनना है और नहीं कुछ जानना है जब मैं कुछ जानना चाहता था तो तुम गायब होती रही और मैं चीहाता है और अब चुछ पर कि शुदश मारे में कुछ कहना है , उसकी जान खत्र में है इमरान हया की जान को क्या खत्रा हो सकता है उस खत्रे का नाम सज्जाद है क्या बखवास करती हो सज्जाद से क्या खत्रा हो सकता है कि तुम वाकई पागल हो मैं पागल नहीं हो है कि जान की खसर में पागल नहीं हो यखिन करो है कि जान बहुत खत्र में है हाया किसी भी खत्र में नहीं हो सकती तुम क्या उसकी दाना सरकार से भी ज्यादा उसकी खरका हो जिन्होंने ये रिश्टा कुबूल किया क準 कि और फिर कि मैं सजाद को जानता हूं वह हमारे शहर के इच्जदार आदमी है फलकनुम्हा पहलेश के नवाब हैं वह तुम नवाब को नहीं जानता है इम्राओं वह चाहे अयात Сегодня पहले सके मैं तुम्हारे हाँ जुड़ती हूर अबराण मेरी बात मान लो मैं तु यह भी नहीं जानता कि तुम हो कॉन अभी सिर्फ इतना जान लो कि मेरा नाम आजिया है और है या से मेरा बहुत कहरा तालोक तभी तो उसकी जान बचाने के लिए मैं उन आजाब के फरिष्टों की चुंगल से निकल भागी जहां घुड़ों की टापे दिन रात मेरे दिल को कुछला करती थी तुम्हारी शकल हया से क्यों मिलती है कि इम्राइब कि इम्राइब कि मुझे तुम्हारी यहमत निए विद्धा से तुम्हारी यहमत कि तुम फलक नुमा पैलेस में तकाजा करने चले आए वो दिन भूल गए जब तुम्हारे दादा फकेर चंद कंधे पर खिदमतगारी का रुमाल डाले हमारे जन्नत मकानी दादा मरहूम का हुक्का ताजा किया करते थे मैं भी खिदम गुजार हूं वीबी सरकार हमारी जब हमने तुमसे कर्द लिया है और वो कर्द हम अदा भी करेंगे का करेंगे बीबी सरकार च्छे बरस हो गए हैं रियासतों के जाने का मतलब यह नहीं कि तुम जैसे लोग हमें दिनों की गिंती बताने लगें वक्त आने पर तुम्हारा कर्द अदा कर दिया जाएगा यह क्य क्या करूं इकलते भाई जो हो जीते रहो आप कुछ गुस्से में दिखाई दे रहे हैं गुस्सा मेरा बस चलता तो उस विलायती प्रसाद को गोल इसे मार देती तो आसपास पिस्तॉल नहीं था या कोई और उकाव उड़ा गई थी सज्जाद हर मुश्कील को मजाग में जोड़ा देनी की आदिख छोड़ो जानते हुना हमारा रुआ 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 कजबे बंधा है फलकनुमा पैलेस उस विलायती प्रसाद की यहां गिर्वी पड़ा है परोडों की जायदा तीस लाग के लिए जो हाथ से निकलेगी वो अलग सारे हिंदुस्तान में अब देखिए ना इस वो खादिम खिदमत गुजार नौकर चाकर रकावदार बटेरवास लॉंडियां बांदियां और नजाने कितने आलतु भलतु लोग मिलाकर लगबख सो पचास आदमी खापी रहोंगे अब इन सब की क्या जरूत है निकाल बाहर कीजिए ने होश में निकाल बाहर कीजिए ताकि वो सब को ये कहते फिरे के फलक नुमा वालों की जेव खाली हो गई है तो फिर एक ही रास्ता है हाया से मेरी शादी और वो भी जल्द से जल्द इजाजत है लीजिए ये भी कोई पूछने की बात है हाया बैटी पारी बन्नो चल्ला जो आया ससुराल से पारी बन्नो चल्ला जो आया ससुराल से वो हरी आला वो जो बने वाला पहनाएगा बड़े चाहों से हारी बन्नो चल्ला जो आया ससुराल से वो चीकती रही हाया को बचाओ हाया की जान खत्रे में है उसने यह भी कहा था कि हाया को सज्जाद से खत्रा है सज्जाद ऐसी बात है तो मेरे ख्याल से लड़की को ढूबना चाहिए प्रकाश लेकिन यार वो लड़की मिले की का यही तो मुश्किल है इसीरे तो तेरे पास आया हो एक काम कर उसने तुझ से जो जो बातें की हैं वो बता अब लवज बर लवज तो याद नहीं है लेकिन क्या के अजाब के फरिष्टे कब्र से आई हूं घोड़ों की टाप में सज्जाद के पैलेश में स्टेवल्स हैं घोड़े हैं वो लड़की वहीं कहीं होनी चाहिए चल बैठ चल कि अब आपको कौन सा पठा ए濃 मेय पता कोई भीवी जे बाज ही मेरी एं हमूआ थी भी नगा आ Gibbs कि कुन बच्चा है फिलाल तो आप अपने बाजी जोटी हैं की एं मिया नहीं लाड़े हो बस्तूैं बान है बता वो दर्की का है बता वो दर्की का है छोपा रखी है वो किर की उसके नीचे का प्रिमेश अस्या अस्या याँ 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 उस्या याँ अस्या याँ पर पर ही पर पर पराई गिए dark को ठाद ही को तो, पर पर पालेको पार अखरण तो कि टृचित आता नता नता चार! हाँ! एतास आता! अटापसे, बापसे! है आसिया कच्छा रास्ता आ रहा है जरा संबल के लीजी हम आगे आओ आओ जम जम आओ अरे लड़कियो इन्हें ऐसे ही आने दोगी जरा उठके फूलों की छड़िया तो चुलाओ हम तो पहले से ही तयार बैटे हुए हैं हाँ हाँ लगाओ लगाओ शौक से लगाओ यही छड़ी खाने के तो अर्मान थे हमारे क्यों अच्छा यह बात है तो अपनी संधन बेगम की अर्मान तो मुझे ही पूरे करने पड़ेंगे वकील और कवा आ रहे हैं परदा कर लो क्या नबाब सजाद अली खा वल्द मरूम नबाब बुन्याद अली खा से बिलवज मेहर छे लाक एक्यामन हजार सिक् के रैजुल्वक्त तुम्हें ये निका, पबूल है तुम्हें ये निका, पबूल है तुम्हें ये निकाह कबूल है सुन लिया आपने सुन लिया आपने आए तश्रीफ लाइए आपको निकाह कबूल है कबूल है आपको निकाह कबूल है कबूल है आपको निकाह कबूल है कबूल है आदाब झाल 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 आज तुम्हारा हया से क्या नाता है मैं हया की सौतिली बेहन आसिया हूँ क्या मेरी माँ हयात मन्जिल की एक खादमा थी मामुली नौकरणी और मेरा बाप हयात मन्जिल का नवाबसा था उसने मेरी बाद से प्यार किया लेकिन शादी नहीं की और जब मैं इस प्यार के नतीजे में पैदा हो गई और सरकार को पता चला तो खया बता के उन्हेंने मेरी माँ को घड़ से निकाल दिया और मेरा बुजदिल पाप खड़े खड़े देखता रहा सिवाए इस चहरे के मुझे उस पाप से और कुछ नहीं मिला फिर क्या हुआ फिर सरकार ने एक बड़े घराड़े में मेरी बाप की शादी करवा दी और हया पैदा हुई इसलिए हया की शक मुझसे मिलती है उसके बाद एक कोट्री में मेरी गरीब माँ मर गई और यहां हयात मन्जिल में मेरा मुझ दिल बाप कुसर किया एक दिन मेरी सौतिली बाप को पता चला कि मैं एक ये टीम खाने में पड़ी हुई हूँ तो वो मुझे हयात मन्जिल आई और एक बार फिर मेरी वज़ी से हयात मन्जिल में कया मता गए बहु बेगम तुमने हमारी शवकत का नाजास फाइदा उटाया है इस लड़की के यहां आ जाने से हयात मन्जिल का माहौल नापाख हो गया है खुदा के लिए ऐसा मत कहिए आसिया ने मेरी कोक से जनम नहीं लिया तो क्या हुआ है तो यह मेरी शोहर की आउलाद और इसलिए मैं इसकी मां हूँ हया से ज्यादा यह मासूम बेसाहरा लड़की मेरी ममता की हगदार है खामश यह लड़की यहां नहीं रहेगी बाबा सरकार अगर आसिया यहां नहीं रहेगी तो इसकी बहन हया और इसकी मां यानि की मैं भी यहां नहीं रहेंगे हया की बादे मुझ में और हया में कोई फ़र्ख नहीं रखा वो मेरी सौतिली मात थी इसलिए उन्हें मुझे तो डफरत होने चाहिए थी पर उन्होंने ही मुझे सबसे ज़्यादा प्यार दिया मुझे उनसे वो सब मिला जो हया को मिला प्यार दुलार ममता और मैंने उस च्छोटी से उबर में यह ठान ली के इसी पांग दामन हुरत के लिए मैं अपनी जान भी निसार करतूं तो भी कम होगा लेकिन अल्ला ने तो मेरी खिस्मत काली स्विहाई से लिखी है एक दिन ये कायक हया की बाग उज़र गए उसका सहरा उट गया जो सौतेली होकर भी सगी वास सबढ़ कर थी सरकार ने फिर मुझे घर से निकाल दिया पिटन तुम जानती हो कि लड़की हमारे खांदान पर बात बड़ा दाख है हम इतना चाहते हैं कि तुम इसे हमसे इतनी दूर ले जाओ कि इसकी मन्हूस सूरत हमारे खाबों में विना सके अब बेगम हाया की माँ मेरे खाबों में आती रहती है रोती रहती है और बस यही कहती है आसिया बेटी होया को सबालो और मैं हुवेश उन से यही कहती हूँ अभी बेगम आसिया की जी पेजी होया को कुछ नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता अच्छा है ब्राद मैं चलती हूँ और कहां जाओगी अच्छा है अच्छा नहीं पता रही देखो तुम मेरे साथ मेरे घर चलो तुम मुझ से दो रहो मैं बहुत बरूस हूँ कहा था रहे ब्राद मेरी खस्मत बहुत कहरी काली सियाए से लिखी हुई है फजूल बात मत करो तुम मैं तुम्हें ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकता तुम मेरे साथ चलो चलो तुमने तो अपनी आखें बंद कर ली थी लेकिन मैं अच्छी तरह देख रहा था तुम वहां मेरी जगए अपने कमीने आशिक उस दो टके के फोटोग्रोफर को देखना चाहती थी नीच बजजात क्या नाम है उसका जिससे तुम फसी हुई थी मैं फसी वी नहीं थी फलक नुमापालस के इस कम्रे में अपनी सुहाग रात के फूलों के सामने अपने शोहर से ये कहती हुए तुम्हे शर्म भी नहीं आई कि तुम किसी से इश किया टी थी इश स्कोई शर्म की बात नहीं है एक नेमत है जो सब की तख्दीर में नहीं होती और उसने तुमारे इस मखमली बदन को हजारों बार चुआ भी होगा गुलाब की पंख्णियों जैसे इन लबों को चूमा भी होगा मैं जूटे बरतनों में खाना खाने का आदी नहीं हूँ और तुमारी सुरसुते मुझे यू मिन अफरत है पुराने सोफे, अलमारियों, आईनों, बरतनों और कालीनों की तरह तुम भी इस महल में पड़ी रहो ताकि जब कोई महमान आए, इन चीजों के साथ-साथ हम तुम्हें भी दिखा सकें कि ये कालीन हमें राजा मानसी ने दिया था, ये मुझे समा इटली से आया था और ये टी सेट, बाबा मरूम ने एक पब्लिक आॉक्शन में पैरिस में खरीदा था और ये दुलहन हम अलिपूर से लियाएं हैं, तुम मेरी बीवी नहीं हो, सिर्फ सजावट की एक चीज हो, पड़ी रहो अमी आस्या है, आस्या ये अमी आदा, खुश रहो देखो, वहां वुसल खाना है, हाथ मुदूलो, फिर कुछ खा लेते हैं जाओ जाओ ये, ये कौन है बेटे ये एक मसलूम, ये सहारा के लिए लड़की है हम में अपनी पैदायश की सजा भुगत रही है क्या हुआ बैचारी को बाब भुजदिल था, मा बेबस, तादा जालिम इन्ही आलात ने इस बैचारी को मान डाला अम्मी आप दिन बर केली रहती है सोच अगर ये यहां कुछ दिन रह जा तो आपको एहतरास नहीं होगा एहतरास? एहतरास क्यों होगा बेटे? जब तक चाहे रहे तुम लोग क्या घास खा रहे थे कि वो आया और उठा के लेगा सरकार वो हुआ क्या के हमला इतना यकक हुआ के ये जूते खाके रह गए पता नहीं मैंने तुम जैसे नमक हरामों को क्यो पाल रखा है जिन्दा रहना चाहते हो तो उसे धोड के लिया हूँ आसिया का मेरे कबजे में रहना बहुत जरूरी है मुझे तो कर छोड़ो मगर अमीजान को खुदा हाफिस कहे बगएर ही चली जाओगी तुम जा रही थी ना कहां पता नहीं क्यों जा रही थी मुझे प्यार के वाहूल में तहरा नहीं आता इम्रान रह के देखू तो तीरे तीरे रहना आ जाएगा आ और वादा करो कि अब कभी यू छोड़ कर जाने की कोशिश नहीं करोगे परना तुम पर पहरा रखने के लिए मुझे रात रात बर जागना पड़ेगा मैं अंदर आ सकता हूं जी बैठिये बैठिये मैं सुहाग रात की वत्तमीजी पर बहुत शर्मिंदा हूं बात यह है के लाख कोशिश करने के बाद भी मैं इमरान को बोलानी पाता है बस खून खौल जाता है मगर धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा अभी तो जरा इन कागजात पर दस्तकत कीजिए क्या लिखे हैं इसमें आप मुझे अपना मुखतार हाम बना रही हैं जेनरल पार अफ़टर्णी ओ जेनरल पार अफ़टर्णी मगर मैं ऐसा क्यों कर रही हूँ क्योंकि मैं तुम्हारा शोहर हूँ मजाजी खुदा क्या निकाह नामे में ये भी लिखा हुआ है कि आपकी वीवी होने के नाते ये मेरा फर्ज है कि मैं आपको अपना मुखतार भी बनाओं इसमें यही लिखा होगा ना कि जितना हक मुझे अपनी दॉलत पर है आपको भी उतना ही है हाँ और आप इसे जब चाहे बेश सकते हैं या जिसे चाहे इसे दे सकते हैं मैं आपको इसका एक्तियार नहीं दे सकती मैं साय नहीं करोगी कि दस्तखत करो नहीं करूंगी जाहिल शोहर की तरफ भीव पर हाथ उठाते शरुन नहीं आई देखा नहीं एठी ओगी दस्तखत से इनकार किये जाने हैं तो यह दुलहन बेगम की मज़ी तुम कौन होते हो जबरदस्ती दस्खत करवाने वाले मार मार के वो सुझा दिया घरीब का लिक्लों यहां से मैं कहते हूं निकल जाओ मैं अपने बुजर्गों की तरफ से भी माफी मांगती हूं दुलहन असल में आजकल सज्जाद बहुत परेशान रहते हैं मैं उन्हें समझा दूगी अब वो ऐसी बत्तम इजी कभी नहीं करेंगे चल आराम कर ले चल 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 आराम हाया पीपी बड़े सरकार को ख़बर कर देनी चाहिए नहीं गड़ी नया सकार जब यह सुनेगे तो खुदा लगास्ताब जीते चीवर जाएंगे नया सकार मुझ से बहुत प्यार करते हो गड़ी तुझे मेरी किसम है उन्हें कभी नहीं कहना कि मैं खुश नहीं हूँ उन्हें बस यही पता चलना चाहिए कि मैं बहुत खुश हूँ बहुत खुश हूँ लाज शराब के साकी तेरी सुराई हम लाज शराब के साकी तेरी सुराई हम लाज शराब के साकी तेरी इम्रान शराब के साकी तेरी दोखे में आगी ना मैं इम्रान नहीं हूँ मैं इम्रान का भूत हूँ भूत दढ़ाओ तुने शराब पी है ना पी तो है अम्मी बहुत कड़वी होती है किसी को भूलना भी हो ना आप मत पीजेगा जिस घर में आज तक अरे जिदवा तक नहीं आई कि उसमें शराब होती है उस खर में तु शराब पी कराया ना मुराब अल्ला रसूल के फरमान भूल गया अपने कानों में गूजने वाली आजान भूल गया अपने मुसलमान बाप की रूप को ये सुक पहुंचा रहा है तू बस कीजी अम्मी नहीं बेटी नहीं इसे कहूं मेरे नजरों से दूर हो जाया ऐसे बच्चे की मां होने से तो अच्छा था कि मैं बे अलाग ऐसे बत कही है मैं इस वक्ती होश में नहीं है जब होश आएगा तो शर्मिना होगे आउ इम्रान इम्रान झाल झाल कि अना थी हमारी किसमत के विशाल हो तुम तुम यह केसे मैं तुम यह कड़े तुमारे इंतुसार करेती क्या मैं जागना चाहें अच्छा किया अच्छा किया तुमने पर तुम दिल के बाहर के निकल आई है वहीं चुपकर बैठी रहो अम यह को पता है नहीं चलेगा पता है इन आतों को चुमने के लिए कब से जी जा रहा है यह मूँ क्यों फिर लिया मुझे शर्माती है अच्छा तु यह बैठ है शर्म को भी इलाज है हमारे पास चांद की जिसके रन को मैंने मुठ्व में बन कर लिया है उसे जाने थोड़ी दूँगा सुरज निकलते ही अम्मी से कहूंगा कि तुम्हारा ब्या मेरे साथ करा दो पाक परवर्दिगार आसिया को लंबी उमर देना मेरे बच्चे को जुदाई के जहनम से निकाल लाई है को लाई है कर दो कर दो आँखे मेरे बदलने लगे देखते हैं खाब आँखे मेरे बदलने लगे आँखे मेरे बदलने लगे देखते हैं खाब आँखे मेरे बदलने लगे देखते हैं खाब आँखे मेरे बदलने लगे आँखे मेरे बदलने लगे तेरे हात में रिष्टों की आबर रिष्टों की आबर मरने के बाद हूंगी खुदा को में क्या जवार आँखे मेरे बदलने लगे देखते हैं खाब अपने हुया पराए दगा होती है दगा चोरी की रोशनी से अंधिरों को ना सजा अंधिरों को ना सजा एक एक किरम का देना पड़ेगा मुझे हिसान अल्या है मेरे चहरे पर रख्यों मेरा नकाब आँखे मेरी बदलने लगे देखते है खाब आसिया बेटी नाश्ता अम्मीचार मैं ले गरम गरम पराठे और बाला इखा इम्रान को तो खाने का भी शौक नहीं जो भी सामने रखो गर्दन जुका कर खा लेता है बेटी अब तुम्ही ठीक करना उसे मैं समझी नहीं अम्मी समझ में तो मेरी भी नहीं आ रहा कि मैं तुमसे कैसे बात शुरू करूं मगर बात क्या है बात वो है बेटी जिसे सुनने के लिए बरसों मेरे कान तरस रहे थे कल मैंने सुन ली मैं तो सुबह की नमाज पढ़कर सीधी मौलवी सापके घर जाकर निका के तारीख भी तैकर आई किसका निकामी अबी तुम्हारा और इमरान का बेटा रात हम दुनों अपनी बात नहीं कर रहे थे हमें बेटा ये क्या कह रहे हो तुम मैंने खोज सुना था सुना तो मैंने भी था लगर बात किसी और की थी पहले आनो बुजाओ और किसके बात हो रही थी अमी अभी आप इस सवाल के चेहरे पर नगाब भी बड़ा रहने दीजे इमाम जामिन की जरुत मुझ से जादा तुम्हें है मैं तो गर वापस जा रहा हूं सफर पर तुम निकलने वाली हो अभी तक जाग रही है मैं यह तुझे क्या हो गया है बेटा क्या हो गया यह क्या हालत बना रखी है अपनी आज तक तुने मेरे कोई बात नहीं टाली कभी महसूस तक नहीं होने दिया कि मैं बेवा हूं सवेरे उठते ही याँ खुले तो बस तेरा प्यार सुआ तो बस तेरे प्यार के सपने और अब तेरी हालत देखकर मुझे नीन नहीं आती बेटे नीन तो मुझे भी नहीं आती अम्मी एक आग है जो मेरे सीने में जल रही है एक ज्वाला है जो मेरे छाती को भूक रही है आपने कभी सुना नहीं वो लोहे को लोहा कारता है जब मैं शराब पीता हूं तो ये आग धंडी हो जाती है और जब मैं होश में आता हूं तो फिर भड़क उठती है अम्मी आपकी आँसू भी इसे नहीं बुझा सकते या खुदा मैं क्या करो ये क्या मी ये मेरे बच्चे को क्या हो गया अस्या बेटी किसके नजर लगई मेरे लाल को हां में जिंदगी में सारा खेल नजर ही का तो है आप इनकी नजर उतरवा लिजिया तुम ठीक कह रहे हो बेटी मैं कल ये से दर्गा शरीफ ले जाओंगी जहां उंच नीच अमेर गरीब सब के मुरादे पूरी हो दिये चारों तरफ उदासी थी बेचैन थी हवा एक रोज उस मकाम से मेरा गुजर हुआ करवटी किसी ने भी देखा जो मने मुड़ के तो आने लगी सदा इश्क न करी यो को इश्क न करी यो को तौबा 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 इश्क न करी यो को पहले बसाया नैन में उसको बाद में बैठा रो जीते जी तो चैन नाया मर के भी ना सोई जीते जीतो चैन नाया मर के भी ना सोई इश्क न करी यो को कावबा कावबा इश्क नखरी योखो कावबा कावबा इश्क नखरी योखो वो उस गरीब की, गुजरी थी उमर इश्क में, जिस बद नसीब की, मैंने उठाए हाथ जो पढ़ने को पाता, निकली मवार चीर के फिर से वही सदा, सब्सक्राइब का फिरा इश्क न करियो भो, ताबा मेर ताबा इश्क न करियो भो ये नाम से लगा किसी आउरत की कब्र थी देखा जो गोर से तो महाबत की कब्र थी एक गमजदा जवान था बैठा हुआ वहाँ जिलते थे उसके आशू तो आती थी ये सदा इश्क न करी उपो तौबा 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 पिश्क न करी उपो तौबा मेरी तौबा पिश्क न करी उपो एक और कब्र देखी थी मैंने उसी जगा वीरानी जिसकी देखी के सदमा मुझे हुआ आँखों में आशू आगे दिल से उठा धुआ घबरा के मैं जो फर्टा तो आने लगी सदा अवला मेरी तौबा पिश्क न करी उपो तौबा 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 अवला मेरी तौबा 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 ना ना गलत बिलकुल गलत अपने आओ इश्く है सचा इश्く है सचा पाकी जूटा इश्क है सचा पाकी जूटा इश्क है सचा जिसने भी इस राद को समझा दुनिया के जनजाल से छूटा इश्क है सचा पाकी जूटा इश्क है सचा इश्क कभी मरता नहीं है शिक्वे गिले करता नहीं है इश्क कभी मरता नहीं है शिक्वे गिले करता नहीं है जोड़िले तुकडे दिल कर तूटा इश्क है सैचा बाक जूटा इश्क है सैचा जिसने भी इस राज को समझा दुनिया के जंजाल से थूटा इश्क है सैचा बाकी जूटा इश्क है सैचा सारी उमर तड़ पेगा जोगी उसकी अगर बदनामी होगी सारी उमर तड़ पेगा जोगी उसकी अगर बदनामी होगी रब रूटेगा यार जो रूटा इश्क है सैचा बाकी जूटा इश्क है सैचा जिसने भी इस राज को समझा दुनिया के जन्चाल से जूटा इश्क है सैचा बाकी जूटा इश्क है सैचा चाहे मेरा दिल घम से भर दे चाहे मुझे बरबाद कर दे चाहे मेरा दिल घम से भर दे चाहे मुझे बरबाद कर दे उसका पता दे जिसने लूटा इश्क है सैचा बाकी जूटा इश्क है सैचा जिसने भी इस राज को समझा दुनिया के जंजालते थूटा इश्क है सैचा बाकी जूटा इश्क है सैचा इम्रान! यह सब क्या है इम्रान? तुम्ही ने तो कहा था वादा करो हमेशा खुश रहोगी और मैंने तुम से कहा था मुझे जादा याद मत करना दुनिया में दिल लगा लेना फिर यह सब क्या अल्ला उनके साथ है जो सबर करते हैं सबर करना सिखो इब्राद अपने आशिक को सबर करना जरूर सिखाओ लेकिन मुझे में इतना सबर नहीं है मैं यह भी बरदाश कर लूँ कि मेरे शहर में मेरी बीवी एक दरगा पर अपने आशिक को चोरी-चोरी मिलने आए सज्जाद तुमसे तुम मैं फिर बात करूंगा अभी इस दो टके के आदमी को कुछ सबक सिखाना है कि अच्छाद यह लो चाबुक और मारो अपने आशिक को मैं कहता हूं मरो इसे जाए चुछाद चुछाद मुझे बास कीजिए ले जाए अपने आदमी को मुझे तुम जैसी लड़कियों को सीधा करना खूब आता है मुझे जैसी लड़की तुम्हारी जिंदगी में आई नहीं होगी सज्जाद दस्तकत करोगी की नहीं तुम ये सवाल करते करते ठक जाओगे मगर मैं इंकार करते करते नहीं ठकूंगी तो इस सरफरी लड़की को समझाओ इसे बता दो ये तो खेर चीज क्या है मुझे तो लाशों से भी दस्तकत करवाना आता है अमिठीट हो जाएंगी नाजिया ये सब तुम पर है मुझ पर इम्रान मैं यह नहीं कहती कि तुम हया को भूल जाओ मगर अम्मी चान को याद रखना भी तुम्हारा फर्ज है अगर तुम उन्हें जिन्दा देखना चाहते हो तो उनसे अपने जखमों को छुबाना सीखो मुस्कुराहत का एक नखाब डाल लो अपने चेहरे पर अब क्या होगा आपा यह हया का ददा कहाँ से आ गया कहीं हया ने उसे कुछ बता दिया तो तुम बिल्कुल फिकर्मत करो सज्जाद हया को अपने ददा की बहुत अजीज है वो उने कुछ नहीं बताएगी मैंने अपने कानों से सुना है फिर भी आपा खब्राओ मत मैंने कौरी से कह दिया है कि उसे काल कुठ्री से निकाल कर तयार करके तादा के पास ले जाए बैचो हमको देखने दो हमारी नूर नजर कुछ दबली नजर आ रही है दा सरकार मैं दूबला होना चाहती हूं लेकिन हमारी नन सब इतना लाड़ प्यार करती हैं और इतने चाव से खिलाती हैं के इंकार भी नहीं किया जाता बेटे तुम कैसे लगा अपना नहागर ऐसा घर तो मैं खाब में भी नहीं सो सकते थी द्यासरकार या मैं कहते हूं तो सूरज निकलता है और मैं कहते हूं तो सूरज डूब भी जाता है मैंने तुमसे कह था ना बेटे कि इस घर में तुम बहुत खुश रहोगी अब बताओ वो इम्रान क्या ये जन्नत दे सकता था तुम्हें आप मेरे घर में इम्रान का नाम क्यूं ले रहें दादा सरकार इस घर में मुझे इतना प्यार दिया है कि मैं सब कुछ भूल चुक्या हूं अल्ला का लाख लाख शुकर है तुमने आज हमारी रूपर से एक बहुत भारी आज़ाप का बोज उठा दिया है यह खयाल एक चुजा की तरह हमाज दिल को कुथरता रहता था कि कहीं हमने तुम्हारे हक बे कोई गलत फैसला तो नहीं कर दिया आप मेरे लिए घलत फैसला करी नहीं सकते दा सरकार वहां सब कैसे हैं अल्ला का फदल है लेकिन दर दीवार तक उदास हैं तुम्हारे लिए तुमने खत क्योंने लिखा वो मुझे शर्म आती है बेटे से सुराल कोई शर्म वाली जगह तो नहीं है अब लिख दिया करूं आदाब बजा लाता हूं नवाब साब आदाब आदाब नवाब साब हम माफी चाहते हैं हमें अभी अभी ख़बर मिली क्या तश्रीफ लाए हैं तश्रीफ रखिये शुक्रिया अरे नवाब साहब आप यहीं बैट गए अंडर चलके दिवान खाने में तश्रीफ रखिये ना हजरत दाग जहां बैट गए बैट गए आपने आने की खबर तो नहीं दी लेकिन शिकायत करने की गुस्ताखी की अजाज़त तो देनी पड़ेगी मिया सज्जाद जो शिकायत हम करने वाले हैं उसमें गुस्ताखी नहीं नवाब हष्मत अली खान का गुस्सा है और मिया सज्जाद शिकायत यह है कि आपने अपनी दुलहन को और बीबी आपने अपनी भावी को इतना प्यार दिया इतना प्यार दिया कि वो हमें खत्लिक न भूल गई अब बीबी आपका जिमा रहा कि हफते में कमसकम एक बार हमें ये एकत कार्ड घसीड दिया करें बस चलिए अब तमाम गिले शिक्वे दूर हुए खादिम को इजाज़त दीजिए ये आप क्या फर्मा रहे हैं कुछ दिन हमें आपकी खिद्मत करने का मौका तो दीजिए बीबी आप अच्छी तरह जानती हैं कि बेटी के घर में नहीं रहा जाता हम चलते हैं एक साथ रोज बाद हया की वालदा की बरसी है तो हम उम्मीद करते हैं कि आप हया को साथ लाने की जहमत गवारा करेंगी जी नवाप साहब पूरे साथ तब तक इस कोश्री के कीडे मकोडे सनाटा अंधेरा तुमसे सो बार दस्तकत करवाएगा इस घटिया हवेली में तैखाने के बाहर भी अंधेरा कम नहीं है सज्जाद देखता हूं तुम अपनी जिद पर कब तक कायम रहती हो बीबी सरकार बीबी सरकार आपको अपने अल्ला रुसूल का वास्ता अपनी जानों माल का सदका है अब बीबी की मार पिटा ही रुकवा दीजे उन्हें उस कालकोट्री से निकलवा दीजे वहां हयात मंजिल में उन्हें कभी फूलों की छड़ी से भी मार नहीं पड़ी वो वो इस घर की बहु है तो फिर बहुओं के तोर तरिके भे आने चाहिए तुम तो दुलहन बेगम की साथ की खेली हुई हो ना समझाओ जसुरान में कैसे रहा जाता है हम क्या उसकी जायदा बेचकर खा जाएंगे वो मुल्क जायदा शाह से ज्यादा बन गई समझा कर दस्तखत करवा तो समझी दस्तखत कर दे तो उसे कोई परिशान नहीं करेगा तु बार बार इस अंधरे जहनु में क्यों चलिया आती है गोरी भगवान के लिए उस काजस पर दस्तखत कर दीजिए हर्गिस नहीं मेरे जीतेजी उन्हें मेरे विरासत का एक पैसा भी नहीं मिल सक्ता अगर वो मुझसे मांगता तो शायद मैं उसे दे देती मगर वो मुझसे चीन नहीं सक्ता अरे तो अभी से रोने लगी कम से कम मेरी मौत का इंतिजार तो कर ले क्यूंकि मेरी मरने पर इस घर में सिवाय तेरे और कोई रोएगा भी नहीं वो कमीना सजद यह सब क्यों रहा है ? सजद मिया पर लाखों का करजा है और वो हया बीभी की जयदात से वो करजा चुकाना चाहता है हया बीभी ने जयदात देने से इंकार कर दिया और सजद taught मार पिटाई करके emanet अपने नाम लिखवाना चाहता है और अब तो उन्होंने हाया बीबी को एक अंधेरी कोठी में डाल दिया है जहाँ ना हवा है ना रोशनी मैं इन फलुकनुमा पहले सवालों से जाके मिलता हूँ और इस सज्जात को हदकड़ी लगवा के ही दम लूगा इससे तो भात और भी बिगड़ जाएगी हाया बीबी खुद अपनी मा की बरसी पर अपने घर जाने वाली है आप बस इतना कीजिए कि दादा सरकार उन्हें अपने पास रोख ले सज्जात के घर कभी वापस न जाने दे अगर वो हयात मन्जिल जा रही है गोरी तो मैं तुमसे वादा करता हूं कि वो सज्जात के घर कभी वापस नहीं जाएगी अच्छा मैं चलती हूं कहीं उन लोगों को बता ना चल जाए कि मैं घर में नहीं हूं खुद हाफिस खुद हाफिस अजया अभी भी गोरी आई थी मैंने सब सुन लिया है इम्राण तुम्हाया को सज्जात से बचाओ तुम नहीं जानते वो किपना हराबी आदमी है अजया तुम्हारा सज्जात से क्या नाता है मैं एक बे सहारा कटी पतंग थी एक बैंक में नोकरी मिल गए महा सज्जात ने मुझे अपने प्यार के जाल में भसा लिया मैं यह सोचकर खुश हो गई कि इस दुनिया में मुझे कोई सहारा मिल गया सज्जात को बैंक से चोरी करनी थी और मैं उसके महकावे में आ गई सज्जात करने पर मैं उसकी मदद करने के लिए राजी हो गई सज्जात ने जाली दिस्तखत करके बैंक से अठारा लाग रुबे को बन कर लिया जब मैंने शादी की बात छेड़ी तो उसमें साफ इंकार कर दिया मैं समझ गई कि अब मेरी जात को खत्रा है क्योंकि उसकी इतनी बड़ी चोरी का सिस्त मुझे ही पता था अपनी जान बचाने के लिए मैं बैंक से वो गागस निकाल लाई जो उसकी चोरी का सबूत था अरी यह सब होने के बाद तुम पुलिस के बास क्यों नहीं गई अगर मैं ऐसा करती तो जो नखाब मैंने अपने चहरे पर डाल रखा है वो उट जाता और यह खबर पहल जाती कि मैं उस खांदान की नाचाहिज आउलाद हूं और यह डादा सरकार के लिए सजाय बहुत से कमना होता फिर क्या हुआ इस बास से डरके कि कहीं मैं पुलिस में खबर ना कर दूं सज्जाद में मुझे एक तैखाने में बंद कर दिया आप महां वो मुझे दिन रात मारा पीड़ा करता था ताकि वो कागस मैं उसे देतो आज या बैंक का वो कागस कहा है नहीं बताओंगी नहीं बताओंगी नहीं वह से निकल लो इम्रान वो मेरी तरह संग्चान नहीं है खुदा के लिए उसे वह से निकल लो कि यह क्यों रुक गए मैं कुई चांस लेना नहीं चाहता सज्जाद की वज़े से तुम्हारी जान खत्रे में है किसे तुम्हाई ठरो मैं हाय को लेकर आता हूं कि फिर हम तीरों साथ चलेंगे हायात मंजिल ताकि तुम सब के सामने दादा सरकार को अपनी और सज्जाद की पूरी कहानी सुना सको हाया बज जाएगी और तुम्हें तुम्हारी विरासत का पूरा हक में लेगा कुम्हें धे मुट धुम्हारी में जाता है जाएएई धुम्हें प्रॉँ अजय हो लगाग अजय हो अजय हो अजय हो जुटाइब पत्तर ने रख नी से कहा ते ना बड़ा अजय हो जी जी हो जी यी जी हो गोगा वक्त और मुखा देकर अपना मूँ खोला करां याल्खी, दिवासला ही लो रचनिमेगता। एकues, एकues, गत dirty आप टूझ आस्या को उग मत हूं एक एक एका एक एका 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 कहां चले गई यह इसे यह ठेले को कहा था कि दूआ गे साथ तो फिर पूर होंगे खार अल्लाह मेरे चेहरे पे रखियो मेरा नखार अच्छा दो सरकार मैं चलते हूं पेटे तुम तो जानती हो के हमारे जी तुम ही मेरा अटका रहता है अब वहां जाके ऐसा मत करना कि तुम्हारी खेरियत बालूम करने के लिए हमें वहां चलके आना पड़े हफते में एक अद बार अपनी खेरियत का एक काड़ घसीड दिया करना जी जा पिटी अल्ला की अमान में रहो जा आप जुझा मेरा तरया है. हुआ है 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 अब दाइव सरकार अरे बचाई हो मेरे मॉला रेल छूट गए क्या तुमारी बेटी रेल ने तु क्या कोठाई तुमूट गाड़ी पर जाने वाली थी और इम्रान मिया का मिल गए तुम्हें इम्रान मैं तो कुठाई गई नहीं वो तो मैं देख रहा हूं या याली क्या बाते बेटा खेर तो है इसके मानिए यह होई कि आसिया हया बनकर कुठाई चले गई और उसकी जान खत्रे में हो गई नवास तब जल्दी कीजिए ज़रा मेरी समझ में कुछ नहीं आख रास्ते में आपको सब समझा दूगा लेकिन इस वक्त हमें फॉर्ण चलना चाहिए हम जानता था तुम्हारे समझ में ये बात आ जाएगी कि इस दस्तावेस पर दस्तखत कर ही देना चाहिए है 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 समझ लो कि आज हमारी शादी शुदा जि कुछ हाथ था मर्द कुछ जल्वाज होते ही है मगर मैंने भी कुछ गल्तियां की थी इसलिए आज इस कागस पर दस्तखत करके मैं अपनी गल्तियों के तलाफी कर रही हूं मगर पहले अपने इस मिलाब की खुशी में ये शिर्बत पी ले शुक्रिया हुआ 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 है हुआ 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 ह पल्की हया की सौतेली बहन आस्यां तुमने मुझे अपनी बीवी बनाने के बजाए अपनी रखेल बनाना चाहा और सितम पर सितम ये कि तुमने हया की जिन्दगी भी तभा करने की ठान दी ये मुझसे नहीं सहा गया इसलिए ये शर्बत पीकर मैंने अपने आपको और तुम्हें पिलाकर तुमको सजाए मौत दी है इसमें जहर मिलावा था तुम हराम जिन्दगी जिये हो सज्जाद हराम मौत मरो तुम छूट बोल रही हूं मैं तुभे मार तुम घुटता हुआ मैसूस हो रहे ना इस जहर का असर यूहीं शुरू होता है अपनी मौत को छूकर देखो सज्जाद बिलकुल पास खरी है तम जरूर निकलेगा मगर तकलीफ से निकलेगा हाँ अचलाओ अलाओ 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 अगाँ आस्या मेरे लिए इतना करती रही और मुझे से मिली तक नहीं अगर मिलते तो तुम मुझे वापस जाने देती क्या मगर तुमने यह सब किया क्यों मेरी शकल तेरी शकल इसलिए मैंने अपने चेहरे बंदखाम डाले रखा ताकि सरकार की सत्मने रहे हाया सजाद अब तुम्हें कभी तक नहीं करेगा मेरे उसे जहर दे दिया है और खुद भी क्या तुमने जहर पिलिया इम्रान जार जाले डॉक्टर को बिलाओ अब बहुत देर हो चुकी है मेरी जिन्दगी का अकसित पुरा हो गया और अम्मे को दिया वावादा भी पूरा किया मेरे एक बात और है मुझे खांदानी खमरस्तान में तो नहीं लेकिन हायात मर्जिल के किसी भी कोने में दफ़न कर देना अगर सरकार इजाज़त दे तो सरकार नहीं थारा सरकार को बेठे आपने मुझे बेटी कहा हाँ मुझे बहुत पहले तुझे बेटी कह देना चाहिए था मुझे मुझे माफ करते बेटी अइसन मत कहिए दना सरकार बेटी कहकर आपने मेरी बहुत असाथ कर दी है अजाज बहुत आप्स लाए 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 महाबतार रसुल आप्स आसिया इन्दलिल्लाहि वेन्दलाहि राजू इमरान जी, मेरी पोती आसिया को घर ले जाने की तयारी करो दो पूल मेरी अबर पे काफी है प्यार के मरने के बाल क्या करो जल्वे बहार के जल्वे बहार के देखे ना हश्र में भी मुझे कोई बे नखा अल्लाह मेरी चेहरे पे रखियो मेरा नखा आल्लाह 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 झाल झाल